एलो बच्चों तो कैसे हो आप सब तो आप सब का एक फिर से स्वागत है हमारे चैनल एजुटेन्मेंट अपके इस परिवार में तो आज के वीडियो में हम आप लोग को दस इंपोर्टेंट डेली वर्ड मिनिंग देंगे तो आज आप लोग इस वीडियो के एंड तक बने रहें और आप लोग को कुछन के इंसर्ट पता थे कमेंट में जरूर बताए तो आज के हमारे सबसे पहले कोस्ट्टी ए डबल ल कॉल को हिंदिम गया के थे तो अगर आप लो इसका जवाब है नीचे जुकना पॉसन नमर चने आई एन आई टी आई ए टी ए तो अब हमारा नेक्स्ट कोशन है आई एन आई टी आई ए टी ए इनिशियेट को हिंदिम क्या केते हैं तो अगर आप लोग को इसके जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट ते जवाब पता है तो इसका जवाब है पहल करना हमारा नेक्स्ट कोशन है बी ए जी आई एन बेगिंग को हिंदिम क्या केते हैं तो अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट जवाब बताए तो टाइम स्टाट होता है अब तो इसका जवाब है शुरू करना अब हमारा नेक्स्ट कोशन है ए एक्स सी ए पी टी आई ओ एन एक्सेप्शन एक्सेप्शन को इन दिम क्या केते हैं तो अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट से जवाब बताए तो टाइम स्टाट होता है तो इसका जवाब है अपने अलुक्त करने दिम करता है अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट चे जवाब बताए तो टाइम स्टाट होता है अब तो इसका जवाब है बेचना यह मतलब देचना नेक्स्ट कोर्चन डी आर ओ पी ड्रोप ड्रोप को इंदी में क्या के तो अगर आप लोग को इसके जवाब पता है तो कमेंट फटा-फट से जवाब बता है तो टाइम इस्टार्ट होता है अब तो इसका जवाब है बून्द ड्रोप मतलब बून्द अब हमारे नेक्स्ट कोर्चन है एफ आई एन आई एस एच फिनिस को इंदी में क्या केते हैं तो अगर आप लोग को इसे जवाब पता है तो कमेंट रम फटा-फट से जवाब बताएं तो टाइम स्टार्ट होता है करना फिनिस मतलब खतम करना अब हमारे नेक्स्ट कोर्चन है और यू एल ए रूल रूल का गया मतलब होता है तो आपको पास अब सिर्फ 5 सेकंड का समय जवाब देने के लिए अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट रम फटा-फट से जवाब बताएं तो टा तो इसका जवाब है पीट मतलब पीटना तो यह थे आज का मारे दस वर्ड मिनिंग और उनके हिंदी तो आयोग कि आप लोग को कितने के अंसर पता दे वैसे यूजफुल कॉंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बैल को हिट जरूर कर जब भी आते हैं तो आपके पास टाइम टो टाइम पहुश्थी रहे तो अब मिलेंगा आप से नेक्ट वीडियो में तब तक लिए टेक क्यार और आपने अपना खीमती समय दिया उसके लिए दिल से शुक्रिया